नमस्कार, दृष्टि आईएएस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले रिकैप से करते हैं। पहला सवाल है, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया गया? उत्तर है 19 December. हाल ही में किसने फ्यूचर स्किल्स नामक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? उत्तर है विप्रो। भारत ने किसके साथ मिलकर मध्य प्रदेश की सड़कों के नवीनीकरण के लिए सार्वजनिक निजी भागीदारी हेतु 490 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किया है? उत्तर है एशियाई विकास बैंक। वाराणसी से पहली बार सब्जी की खेप समुद्री मार्ग के जरिए कहाँ रवाना हुई है? उत्तर है दुबई। भारतीय औषधि कोष को मान्यता देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? उत्तर है अफगानिस्तान। इथोपिया की राजधानी है? उत्तर है Addis Ababa. Junior national equestrian championship 2019 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? उत्तर है बंगलुरु। आईसीसी ने आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2020 के लिए किसके साथ साझेदारी जारी रखी है? उत्तर है यूनिसेफ। हाल ही में बंगलुरु ओपन गोल्फ चैंपियनशिप किसने जीती है? उत्तर है अभिनव लोहान। छठे कतर इंटरनेशनल कप का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? उत्तर है दोहा। तो आइए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि हाल ही में किसे FIFA team of the year का खिताब मिला है? ऑप्शन है बेल्जियम, कतर, फ्रांस या फिर ब्राजील। हाल ही में बेल्जियम ने FIFA team of the year का खिताब जीता है। बेल्जियम ने यह खिताब लगातार दूसरी बार जीता है। इस रैंकिंग में फ्रांस दूसरे जबकि ब्राजील तीसरे पायदान पर रहा। इसके अलावा इंग्लैंड चौथे और उरुग्वे पांचवें पायदान पर रहे। वहीं अर्जेंटीना और कोलंबिया टॉप टेन में शामिल रहे। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए बेल्जियम। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। तो चलिए आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 20 December, 21 December, 22 December या फिर 23 December. हर साल 23 December को राष्ट्रीय किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस को पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की याद में मनाया जाता है। बता दें कि भारत के प्रधानमंत्री के रूप में चौधरी चरण सिंह का कार्यकाल जुलाई उन्नीस से जनवरी 1980 तक रहा। उन्होंने भारत के पांचवें प्रधानमंत्री के रूप में काम किया था और उनका जन्म 23 December के दिन ही हुआ था। उनके जन्मदिन को यादगार बनाने के लिए भारत सरकार ने 2001 में हर साल 23 December को किसान दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया था। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी 23 December. यहीं पर आपको एक अन्य महत्वपूर्ण सूचना देते हैं। 22 December को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है।
इस दिन हर साल महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती मनाई जाती है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 2012 में राष्ट्रीय गणित दिवस की घोषणा की थी। दूसरा सवाल है, खबरों में रहे नागपुर रिजोल्यूशन का संबंध किस मंत्रालय से है? ऑप्शन है कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय, गृह मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय या फिर सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय। हाल ही में प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग ने नागपुर में आयोजित एक क्षेत्रीय सम्मेलन के दौरान नागरिकों के सशक्तिकरण के लिए एक समग्र दृष्टिकोण को अपनाया है। इस दृष्टिकोण का नाम है नागपुर रिजोल्यूशन यानी नागपुर संकल्प। इस संकल्प को नागपुर में आयोजित दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन के समापन सत्र के दौरान अपनाया गया। इस सम्मेलन का विषय था सार्वजनिक सेवा आपूर्ति में सुधार करना, सरकारों की भूमिका, यानी improving public service delivery, role of governments. बता दें कि इस सम्मेलन का आयोजन भारत सरकार के प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग ने महाराष्ट्र सरकार और जनसेवा अधिकार के लिए महाराष्ट्र राज्य आयोग के साथ मिलकर किया। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय। तीसरा सवाल, सिंगरैनी कोयला क्षेत्र निम्नलिखित में से किस नदी घाटी में अवस्थित है? ऑप्शन है दामोदर घाटी, सोन घाटी, गोदावरी घाटी या फिर महानदी घाटी। हाल ही में दक्षिण मध्य रेलवे ने अपनी तरह की पहल में प्रतीकात्मक ट्रेन हैदराबाद नई दिल्ली हैदराबाद तेलंगाना एक्सप्रेस शुरू की है। यह ट्रेन तेलंगाना और देश की राजधानी को जोड़ती है। इसे सिंगरैनी कोयला खान कंपनी लिमिटेड के रंगों और डिजाइन से सजाया गया है। बता दें कि सिंगरैनी कोयला खान कंपनी लिमिटेड सरकार के स्वामित्व वाली भारत के सबसे बड़े कोयला उत्पादकों में से एक है। सिंगरैनी कोयला खान कंपनी लिमिटेड एक सरकारी कोयला खनन कंपनी है। यह संयुक्त रूप से तेलंगाना सरकार और भारत सरकार के इक्यावन उनचास इक्विटी आधार पर स्वामित्व में है। सिंगरैनी कोयला भंडार प्राणहिता गोदावरी घाटी के काफी बड़े एरिया में फैला हुआ है। बता दें कि इस संदर्भ में एक सवाल हाल ही में आयोजित हुए यूपी PCS प्रारंभिक परीक्षा में भी पूछा गया था। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, गोदावरी घाटी। चौथा सवाल, सुर्खियों में रही स्पंदन नामक पहल निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर उत्तराखंड। आंध्र प्रदेश के एक जिले ने खासकर महिलाओं की पुलिस तक पहुंच को सुलभ बनाने के लिए एक नई तकनीक का उपयोग किया है। इसका नाम स्पंदन है। दरअसल हाल ही में आंध्र प्रदेश के प्रकाशम जिले के पुलिस अधीक्षक को स्पंदन प्रोजेक्ट के लिए सातवें जी फाइल्स गवर्नेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इनका नाम सिद्धार्थ कौशल है। बता दें कि शासन में अभिनव सुधारों के लिए सिविल सेवकों को हर साल जी फाइल्स गवर्नेंस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। स्पंदन पहल को जुलाई में लॉन्च किया गया था, जिसके तहत बावन फीसद शिकायतकर्ता महिलाएं हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि स्पंदन का अर्थ प्रतिक्रिया होता है।
तो आइए अब यहीं पर आंध्र प्रदेश को देख लेते हैं। यह ओडिशा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु और बंगाल की खाड़ी के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नागार्जुन सागर और नीलम संजीव रेड्डी सागर पनबिजली परियोजना इसी राज्य में स्थित है। इसकी राजधानी हैदराबाद है और हैदराबाद में स्थित चार मीनार, गोलकुंडा का किला, नागार्जुन कोंडा इत्यादि आंध्र प्रदेश के अहम पर्यटन स्थल हैं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश। पांचवा सवाल, हाल ही में किस विभाग ने society of biotechnology of India को लॉन्च किया है? ऑप्शन है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, अंतरिक्ष विभाग, जैव प्रौद्योगिकी विभाग या फिर परमाणु ऊर्जा विभाग। हाल ही में जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने society of biotechnology of India यानी एसबीपीआई को लॉन्च किया है। बता दें कि यह एक गैर लाभकारी संगठन होगा। एसबीपीआई जीवन विज्ञान के क्षेत्र में भारत की प्रगति में आने वाली बाधाओं या अंतरालों के लिए रिसर्च फंडिंग की बढ़ोतरी के लिए किए जा रहे प्रयासों में भी मददगार होगा। इन बाधाओं की बात करें तो ये बाधाएँ अवसंरचना, मानव संसाधन, रेगुलरिटी फ्रेमवर्क और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में मौजूद हैं। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, जैव प्रौद्योगिकी विभाग। छठवां सवाल, state of the art DNA analysis centre का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शन है हैदराबाद, चंडीगढ़, कोलकाता या फिर पंतनगर। हाल ही में गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने सीएफएसएल चंडीगढ़ में एक state of the art DNA analysis centre का उद्घाटन किया है। इस नई उन्नत फॉरेंसिक डीएनए विश्लेषण प्रयोगशाला की स्थापना निर्भया फंड योजना के अंतर्गत की गई है। यह केंद्र निम्न के लिए आधुनिक सुविधाएँ प्रदान करेगा। इसके अंतर्गत sexual assault and homicide unit, paternity unit, human identification unit और माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए यूनिट शामिल हैं। यह केंद्र पूरी तरह से आधुनिक डीएनए प्रोफाइलिंग साधनों और उपकरणों से सुसज्जित है और इस अत्याधुनिक फॉरेंसिक डीएनए विश्लेषण सुविधा में प्रतिवर्ष 2000 मामलों की जाँच करने की क्षमता है। बता दें कि गृह मंत्रालय के अंतर्गत फॉरेंसिक विज्ञान सेवाओं के निदेशालय ने देश में केंद्रीय फॉरेंसिक विज्ञान प्रयोगशालाओं की स्थापना की है। ये प्रयोगशालाएँ स्थित हैं भोपाल मध्य प्रदेश में, चंडीगढ़, गुवाहाटी असम, हैदराबाद तेलंगाना, पुणे महाराष्ट्र और कोलकाता पश्चिम बंगाल में। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी चंडीगढ़। सातवां सवाल, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने 3000 कोच के निर्माण का रिकॉर्ड कितने दिनों में बनाया? ऑप्शन है 200 दिन, 215 दिन, दो सौ नवासी दिन या फिर दो सौ पंचानवे दिन।
इंडियन रेलवे की इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने मात्र 215 दिनों में 3000 कोच का उत्पादन कर रिकॉर्ड बनाया है। इससे कोचों की बढ़ती मांग को पूरा करने में मदद मिलेगी। बता दें कि उपरोक्त मांग को पूरा करने के लिए कार्य दिवसों की संख्या पिछले साल के दो सौ नवासी दिनों से घटकर चालू वर्ष में 2015 दिन की हो गई है। साल 2014 तक केवल 1000 कोचों के उत्पादन में ही उतना समय लिया जाता रहा था। तो आइए अब यहीं पर इंटीग्रल कोच फैक्ट्री के बारे में जानते हैं। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री स्वतंत्र भारत की शुरुआती उत्पादन इकाइयों में से एक है। इसका उद्घाटन भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर 1955 को किया था। बाद में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को फर्निशिंग डिवीज़न का उद्घाटन किया गया था। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी 215 दिन। आठवां सवाल, हाल ही में किस मंत्रालय ने ECHO network launch किया है? ऑप्शन है पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय या फिर वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। हाल ही में इको नेटवर्क लॉन्च किया गया है। बता दें कि इस नेटवर्क का संबंध वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय से है। इसकी लॉन्चिंग भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर के विजय राघवन द्वारा नई दिल्ली में की गई। इस नेटवर्क का मकसद भारत में विभिन्न विषयों में नेतृत्व को गति प्रदान करने के लिए एक सांचा उपलब्ध कराना है, जिसमें बढ़ते अनुसंधान, ज्ञान और भारतीय पारिस्थितिकी और पर्यावरण की जागरूकता पर विशेष ध्यान केंद्रित किया हो। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। नौवां प्रश्न, एल्सा और फैबियन क्या है? ऑप्शन है तूफान का नाम, तितली की प्रजातियां, साइबेरिया की जनजातियां या फिर उत्तरी अफ्रीका में बहने वाली नदियां। हाल ही में तूफानी हवाओं ने यूरोप के कई इलाकों में मरने वालों की तादाद बढ़ा दी है। इन तूफानों की चपेट में स्पेन, पुर्तगाल और फ्रांस जैसे देश अधिक आए हैं। एल्सा और फैबियन नामक तूफानी हवाएं इन क्षेत्रों की नदियों में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा कर रही हैं। बता दें कि स्टॉर्म एल्सा ने ब्रिटेन की तरफ रुख किया था, जबकि स्टॉर्म फेबियन ने उत्तर पश्चिम स्पेन के गैलिसिया के साथ साथ कई इलाकों में दस्तक दी थी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, तूफान का नाम। दसवां प्रश्न, हाल ही में Bangladesh junior international badminton series 2019 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? ऑप्शन है केन योंग ओंग, ट्रीसा जॉली, मैसनाम मीराबा लुवांग या फिर क्रिटापोर्न जियांता नेट। भारतीय शटलर मैसनाम मीराबा लुवांग ने Bangladesh junior international badminton series 2019 के पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। इस चैंपियनशिप का आयोजन ढाका में किया गया था। वहीं भारत के मणिपुर लुवांग ने केन योंग ओंग को हराकर यह खिताब जीता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, मैसनाम मीराबा लुवांग। तो आइए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आर्टेक सेमिनार का आयोजन कहाँ किया गया है?
ऑप्शन है अहमदाबाद, नई दिल्ली, देहरादून या फिर भोपाल। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।